सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ नोकिया और रियलमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। रियलमी का Narzo 10 जो आपको मिल जाएगा बारह हज़ार में, दूसरी तरफ है नोकिया का 5.3 जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है चौदह हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं, अगर आप खर्च करते हैं बारह हज़ार Narzo 10 पे तो इसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद दिया गया है ये ट्रांसपेरेंट कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और दोस्तों इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट आपको Narzo 10 में मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर काफ़ी अच्छा दिया गया है Narzo 10 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रियलमी के साथ बारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी अच्छे ही दिए गए हैं, टाइप सी केबल भी है और फास्ट चार्जर भी है। चलिए देखते हैं, अगर आप 2000 और ज़्यादा खर्च करते हैं नोकिया के 5.3 पे तो 14000 में इसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं नोकिया को, सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। उसके बाद मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल कार्ड में लगा हुआ, एक मिल जाता है कवर काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। बाकी दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल के साथ आपको ये नॉर्मल क्वालिटी के ईयरफोन्स मिल जाते हैं जो आपको Realme Narzo 10 के साथ नहीं दिए गए। इसके बाद मिलती है ये ब्लैक कलर में डेटा केबल, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं और इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो टाइप सी केबल का सपोर्ट तो आपको दोनों मोबाइल्स के साथ मिल जाता है, ये चीज़ दोनों में अच्छी है। लेकिन फ़र्क ये है आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में छोटा सा चार्जर जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, फास्ट चार्जर आपको इस मोबाइल के साथ नहीं मिलता। ये मुझे इसमें कमी लगी, कम से कम अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर होना चाहिए था क्योंकि इसकी कीमत चौदह हज़ार है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है नोकिया के साथ चौदह हज़ार में। दोनों में एक एक खूबी है, नोकिया के साथ आपको ईयरफोन्स दिए गए हैं लेकिन रियलमी के साथ आपको फास्ट चार्जर मिल जाता है और रियलमी की कीमत भी दो हज़ार कम है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं Realme Narzo 10 के साथ Nokia 5.3 के कंपैरिजन में। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो Realme Narzo 10 में आपको व्हाइट कलर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। इसमें आपको बीच में लाइनिंग्स देखने को मिलती हैं, इसमें आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है जो काफ़ी अच्छा लगता है। वहीं दूसरी तरफ Nokia 5.3 में आपको कुछ इस तरीके से मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। बीच में से ब्लैक शेड है और साइडों से आपको ब्लू टाइप का शेड मिल जाता है जो काफ़ी अच्छा लगता है। डिज़ाइन के अंदर दोनों अच्छे हैं लेकिन मुझे क्वालिटी और ज़्यादा बेटर लगी नोकिया की। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Narzo 10 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, तीसरा 2 मेगापिक्सल का।
चौथा दिया गया है ब्लैक एंड वाइट सेंसर। इसका फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Realme Narzo 10 में काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ नोकिया के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा पाँच मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको नोकिया के अंदर भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है और फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों ही मोबाइल्स में आपको बैक पैनल पे दिया गया है बीच में। बाकी दोस्तों फिर भी इन दोनों मोबाइल्स में आपको रेट के हिसाब से ज़्यादा बढ़िया कैमरा मिल जाता है Realme Narzo 10 के अंदर। कैमरे में Realme Narzo 10 और ज़्यादा अच्छा है नोकिया से। बाकी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स का मैं आपको कंप्लीट डिज़ाइन दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा अच्छी क्वालिटी होने की वजह से मुझे नोकिया ज़्यादा पसंद आया डिज़ाइन को लेकर। और पर्सनली दोस्तों मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा डिज़ाइन नोकिया का ज़्यादा बेटर है रियलमी से। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.5 इंचेस का। दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है। और दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर एक कमी ये है, दोनों ही के अंदर आपको I P S H D plus display मिलती है। फुल एच डी प्लस इन दोनों में किसी में भी नहीं दी गई। ये मुझे दोनों में काफ़ी बड़ी कमी लगी, क्योंकि कीमतें इतनी ज़्यादा हैं लेकिन full H D plus display नहीं मिलती। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। दोनों ही मोबाइल्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है, लेकिन दोस्तों यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया है नोकिया के अंदर। इसके अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है, तो एंड्रॉइड के लेटेस्ट अपडेट्स आपको नोकिया के अंदर ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे Realme Narzo 10 के कंपेरिजन में। इस चीज़ में नोकिया ज़्यादा अच्छा है। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन दोनों में एक जैसा मिलता है नॉच वाला, और डिस्प्ले के अंदर आपको एजिस बेजल्स भी लगभग बराबर ही दिए गए हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप डिस्प्ले की ब्राइटनेस देखेंगे, कलर्स देखेंगे, तो आपको नोकिया की डिस्प्ले में और ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं Realme Narzo 10 के कंपेरिजन में। तो डिस्प्ले के अंदर ज़्यादा बेटर है नोकिया, हालांकि दोनों में ये कमी है एच डी प्लस डिस्प्ले है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिलती है। अच्छी चीज़ ये है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। नोकिया में इस तरफ आपको बटन दिया गया है जिससे आप अपना गूगल असिस्टेंट एक्सेस कर सकते हैं, और Realme Narzo 10 में आपको वॉल्यूम के बटन लेफ्ट साइड पर ही मिल जाते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है Narzo 10 में। हेडफोन जैक आपको नोकिया में ऊपर की तरफ मिलता है। राइट साइड पर दोनों में पावर के बटन, नोकिया में वॉल्यूम के बटन इस तरफ ही दिए गए हैं। लेकिन दोस्तों फ़र्क ये है नोकिया के अंदर आपको ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है और Narzo 10 में इस तरफ कुछ नहीं दिया गया, प्लेन डिज़ाइन है। नोकिया के अंदर आपको चौदह हज़ार में मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। लेकिन Narzo 10 इस चीज़ में ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत भी दो हज़ार कम है और इसके अंदर आपको चार जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है। तो ये चीज़ Narzo 10 में ज़्यादा अच्छी है। नोकिया के अंदर आपको फ्री मेमोरी मिलती है अड़तालीस जी बी के आसपास और Narzo 10 के अंदर आपको मिल जाती है एक सौ बारह जी बी के आसपास। तो Narzo 10 इस चीज़ में और ज़्यादा अच्छा है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉयड 10, ये दोनों में खूबी है। लेकिन नोकिया के अंदर आपको एंड्रॉयड के लेटेस्ट अपडेट ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो नोकिया के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की, Narzo 10 के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं।
और भी ज़्यादा बढ़िया है Narzo 10, इसकी कीमत भी कम है, इसके अंदर आपको बैटरी भी और ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसी के साथ इसके साथ आपको फास्ट चार्जर भी मिल जाता है जो नोकिया के साथ नहीं मिलता। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो नोकिया के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर और Narzo 10 के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, वैसे दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया ही परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। प्रोसेसर दोनों मोबाइल्स में आपको काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, लेकिन नोकिया की जितनी ज़्यादा कीमत है इसके अंदर आपको उतना अच्छा प्रोसेसर नहीं मिलता। प्रोसेसर को लेकर इन दोनों मोबाइल्स की कीमतों को देखते हुए Narzo 10 और ज़्यादा बेटर है। तो प्रोसेसर में भी Narzo 10 ज़्यादा अच्छा है नोकिया से। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए, मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको नोकिया पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए, अगर आपको अच्छा डिज़ाइन चाहिए तो आप नोकिया का 5.3 खरीदिएगा। इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी भी और लुक वाइज भी डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा दिया गया है। लेकिन दोस्तों, अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो आप Narzo 10 खरीदिएगा, इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। और अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, ब्राइटनेस है, वो नोकिया की ज़्यादा बेटर है। अच्छे डिस्प्ले के लिए आप नोकिया खरीदिएगा। और दोस्तों, अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, रैम और स्टोरेज, इसी के साथ प्रोसेसर, तो ये तीन खूबियाँ भी आपको Narzo 10 में कम कीमत में ज़्यादा बेटर मिल जाती है नोकिया से। तो नोकिया के अंदर तीन खूबियाँ हैं, एक तो इसकी डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी है, दूसरा इसके अंदर आपको डिज़ाइन ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है, और तीसरा इसके अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड दिया गया है जो कि इसकी काफ़ी बड़ी खूबी है। तो तीन खूबियाँ हैं नोकिया के अंदर, लेकिन दूसरी तरफ Narzo 10 में आपको चार खूबियाँ मिल जाती हैं। एक तो इसकी बैटरी अच्छी है फास्ट चार्जर के साथ, दूसरा इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर अच्छा मिल जाता है, और चौथा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा मिल जाती है। रैम तो नोकिया के बराबर है, लेकिन स्टोरेज डबल दी गई है। तो दोस्तों देखा जाए वैसे ज़्यादा खूबियाँ हैं Narzo 10 के अंदर। इन दोनों मोबाइल्स में Narzo 10 वैसे ज़्यादा बेटर है, इसकी कीमत भी 2000 कम है। बाकी दोस्तों अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ नोकिया में ही अच्छी है, आपको नोकिया पे ही भरोसा है, तो आप Nokia 5.3 भी ले सकते हैं। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके फिर भी आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।